इतिहास में कई बड़े पहलवान हुए हैं जुन्होंने अपनी ताकत और अहुनर को सब को दिखाया है भारत में पहलवानों की बात करते ही गामा और दारसिन्व जैसे पहलवानों का नाम जबान पर आजाता है अक्सर पहलवानी में भारत के ही पहलवान जाने जाते हैं मगर विदेशी धर्ती पर भी कुछ ऐसे पहलवान हुए हैं जुन्होंने दुनिया भर में अपना नाम किया ऐसे ही एक पहलवान थे यूजेन संडो जिन्होंने जमनी का नाम पहलवानी में रोशन किया कभी एक 1867 में संडो जर्मनी के कोनिसबर्ग नामक स्थान पर पैदा हुए थे मगर थोड़े ही समय बाद उनका परिवार इंगलेंड की ओर रवाना हो गया वे अक्सर खासी और जुकाम की वज़े से परिशान रहते थे माना जाता है कि उनका लीवर काफी बढ़ा हुआ था इसके च पिता से पूछा कि क्या इसकड काठी के इनसान भी होते हैं उनके पिता ने फिर उन्हें बताया कि यह लोग इतिहास के वेह युद्धा हैं जो हतियार से कम और अपने शरीर से ज्यादा लड़ा करते थे इसलिए यह सब इतने बलवान शरीर के हुआ करते थे उसके बाद बलवान बनने का जुनून उन पर इसकदर चढ़ा की वेह थोड़े ही दिन में कसरत करने लगे हाला कि समय के साथ उनका शरीर अपने आप ही खिलता गया जैसे ही उन्होंने एकिस की उम्र में कदम रखा उनका शरीर पहले से कहीं ज्यादा विशाल और ताकत वर हो गया संडो ने पहली बार 280 पाउंड का भारबड़ी ही आसानी से करके दिखा दिया था हाला कि उन्हें इसके लिए दोनों हाथों का इस्तिमाल करना पड़ा इस मुकाबले के बाद भी संडो रुके नहीं उन्होंने लोहे के दो मोटे रोड को तोड़ कर जंता को हैरान कर दिया हाला कि पैसो से कहीं ज्यादा कीमती नाम संडो ने कमा लिया इसके बाद ही वेग मशूर हुए संडो ने शेर को भी ढेर किया एक बार संडो अमेरिका के सेंट फ्रांसिसको गया वहां उसने शेर से लड़ने का इलन किया और बड़ी जोर शोर से विग्यापन प्रकाशित क जिस थान पर ये खेल होना था वहां पर 20,000 दर्शक के बैठने का इंतिजाम किया गया जिस शेर से संडो के लड़ाई होने वाली थी वे 530 पाउंड वर जन का एक खूंखार शेर था संडो जैसे ही अखाडे में उसके सामने उत्रे की वेह संडो के उपर गरजते हुए पर फेंक दिया शेर चारो खाने चिट हो गया संडो के इस कारनामे ने उनका नाम दुनिया भर मर मशूर कर दिया सल्मान खान के चाचा भी प्रभावित बलेवुड के स्टार अभिनेता सल्मान खान के चाचा भी संडो की व्यायाम प्रनाली से प्रभावित हुए थे उनक नाम नईम खान था लगभग 126 साल पहले संडों ने स्ट्रेंथ और जिसको पढ़कर सल्मान खान के चाचा नईम खान ने देशी पहलवानी और बॉडी बिल्डिंग पर ध्यान देना शुरू किया नईम खान ने एक रिपोर्ट में बताया था कि यहां किताब यूरोपियन फैमिली से तालुक रखने वाले मिस्टर सिरेंस ने उन्हें दी थी जो कि उनके पिता के दोस्त थे माना जाता है कि सल्मान खान को भी बॉडी बिल्डिंग का चस्का अपने रिष्टेदारों को देख कर ही लगा था उनमें से ही एक थे नईम खान इस तरह संडों 1925 में अ स्थेंग।